Hello and welcome friends, Microsoft Excel सीखने की सीरीज में मैं सूरज आपका स्वागत करता हूं और आज की ये वीडियो है Microsoft Excel की। एक्सेल में आज आपके लिए खास क्या है, आइए आपको दिखाता हूं। यहां से मैं Microsoft Excel को ओपन करता हूं और ये एक्सेल का दो हज़ार सात ही है। मान लीजिए आपके पास दो हज़ार सात ही हो और आपको आपके पास कुछ ऐसा डेटा हो, जैसे मान लीजिए यहाँ पे लिखा हो रोल नंबर ऐसे और यहाँ पे लिखा हो नेम और यहाँ पे सब्जेक्ट वन टू ऐसे करके लिखा हो। ये देखिए ये सब्जेक्ट वन हो गया, फिर यहाँ पे सब्जेक्ट टू हो गया, ऐसे करके ये डेटा आपके पास हो। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर मैं ड्रैग भी कर लेता हूँ इसको और अब रोल नंबर में रोल नंबर आएगा तो ये वन हो गया, फिर टू हो गया, फिर इन दोनों को ऐसे पकड़िए और यहाँ से ड्रैग करवा लीजिए इस तरीके से। नेम में नेम आएगा तो यहाँ पे राम, फिर एंटर करिए, फिर श्याम इस तरीके से, फिर एंटर करिए लोकेश, फिर एंटर करिए Sumit S U M I T, फिर यहाँ पे Sachin S A C H I N Sachin, फिर यहाँ पे मोहन सोहन, ऐसे करके डेटा हम बना लेते हैं। ठीक है, तो ये हमारा डेटा तैयार हो जाएगा। और यहाँ पर रैंडमली नंबर लाने के लिए हम यहाँ पे रैंड बिटवीन यूज करेंगे, तो यहाँ पे रैंड बिटवीन यूज किया हमने और यहाँ पे टू लिखा यानी सबसे छोटा नंबर, फिर यहाँ पे सबसे बड़ा नंबर, बंद करके एंटर किया तो यहाँ पर एक नंबर आ जाता है। अब इसको आपको खाली ड्रैग कर लेना है इस तरीके से और ड्रैग करने पर यहाँ पर बहुत सारे नंबर आते जाएंगे। ये नंबर रैंडम है तो ये ध्यान रखिएगा कि इन्हें फिक्स करने की जरूरत है, तो कॉपी करके फिर राइट क्लिक करके पेस्ट स्पेशल पे जाके वैल्यू बना लीजिएगा। ठीक है, तो अब हमारे पास ये डेटा हो गया है। अब इसको हम कंट्रोल ए करके सेलेक्ट करके अल्ट एच बी ए कर लेंगे, अल्ट एच बी ए, तो ये बॉर्डर अप्लाई हो जाएगा। अब आपको दिक्कत ये है कि आपको इतना डेटा एक बार में चाहिए और ये बार बार चाहिए। देखिए बता रहे हैं, जैसे मान लीजिए आप क्या करते हैं, जैसे मान लीजिए ऊपर वाला ये चाहिए, ठीक है, तो आपने क्या किया, इसे कॉपी किया, ठीक है, फिर यहाँ पर पेस्ट कर दिया, कंट्रोल we से पेस्ट कर दिया आपने, तो ये तो आ गया। फिर आपको नीचे वाला चाहिए, तो आपने क्या किया, नीचे वाले को उठाया, इस तरीके से कॉपी किया और कॉपी करके क्या किया, यहाँ पे पेस्ट कर दिया, तो फिर ये नीचे वाला डेटा आ गया। अब आपको फिर ऊपर वाला चाहिए तो फिर आपको ऊपर वाला कॉपी करना पड़ेगा इस तरीके से, कंट्रोल सी से कॉपी करिए और फिर यहाँ पे पेस्ट करिए, ठीक है। और फिर मान लीजिए फिर ये वाला डेटा चाहिए तो फिर आपको यही कॉपी पेस्ट कॉपी पेस्ट ये कब तक चलेगा। तो ये अगर आप चाहते हैं कि इसका कोई सॉल्यूशन मिल जाए तो ध्यान से देखिए, मैं बताता हूं आपको क्या करना है। ठीक है, सबसे पहले आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको क्लिप बोर्ड पे जाना है। देखिए कट, कॉपी, पेस्ट और फॉर्मेट पेंटर, ये सारे बटन कहाँ होते हैं, क्लिप बोर्ड के अंदर। तो ये देखिए ये हमारा क्लिप बोर्ड है, यहाँ पर आपको आ जाना है। अब मान लीजिए आपको ये वाला डेटा चाहिए, इसको कॉपी करना, ये बार बार इसकी जरूरत पड़ती है, तो आप इसे उठाइए और यहाँ से कॉपी कर लीजिए और कॉपी करके और देखिए ये जो है यहाँ पर आ गया है, देख सकते हैं ना। और फिर मान लीजिए कि इसकी भी जरूरत पड़ती है बार बार, तो इसको भी उठाइए यहाँ से और यहाँ पर इसको भी कॉपी कर लीजिए। तो ये एक सबसे पहला वाला डेटा हो गया, ये उसके बाद वाला डेटा हो गया। और मान लीजिए कि ये नीचे वाले डेटा की भी जरूरत पड़ती है आपको, तो फिर इसे आप कॉपी कर लीजिए। तो कॉपी करेंगे तो आपको क्लिपबोर्ड में ये सारे ही ऑप्शन दिखाई पड़ने शुरू हो जाएंगे। अब आपको दिक्कत नहीं है। अब आप क्या करिए, क्लिपबोर्ड आपका ओपन है, मान लीजिए रोल नंबर वाला जो सेक्शन है वो ऊपर चाहिए तो यहाँ पे पेस्ट कर दीजिए, ठीक है।
अब उसके नीचे ये राम वाला चाहिए तो उसके नीचे चले जाइए, जैसे कंट्रोल जेड करता हूं, उसके नीचे आइए और यहाँ पर जो ये वाला सेक्शन है इस पे जाइए और क्लिक कर दीजिए, तो ये नीचे आ गया। फिर यहाँ पर मान लीजिए इसके नीचे ये वाला चाहिए तो क्या करेंगे, ये वाले पे जाएंगे और क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे तो ये भी नीचे आ जाएगा। अब मान लीजिए फिर रोल नंबर वाला चाहिए था नीचे, तो यहां पर क्लिक करिए और रोल नंबर वाला डेटा फिर ले लीजिए आप, ठीक है। इस तरीके से आप कर सकते हैं। अब मान लीजिए कि और भी डेटा चाहिए होंगे तो आप क्या करेंगे, यहां से इसको उठाएंगे, मान लीजिए यही वाला डेटा चाहिए हमें, तो इसको उठाएंगे और यहां से कॉपी कर लेंगे, तो ये चीज नीचे आपको दिखाई पड़ना शुरू हो जाएगा। ये देखिए यहां पर आ गया है, देख सकते हैं ये ये लोकेश वाला जो है ये यहाँ पे आ गया है। अब आपको करना क्या है, यहाँ पर आकर के और लोकेश वाले डेटा जो कि यहाँ पर आपको दिख रहा है क्लिपबोर्ड के अंदर, इस पे क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये डेटा यहाँ पर आ गया, ठीक है। अब मान लीजिए कि फिर ये डेटा भी चाहिए सुमित वाला, तो आप इसको भी उठाइए, यहाँ से कॉपी कर लीजिए। जितनी बार चाहिए उतनी बार आप पेस्ट कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे जाइए, अब अब तो पेस्ट हाईलाइट हो गया है तो यहाँ से भी आप जा सकते हैं, ठीक है। मान लीजिए फिर रोल नंबर वाला डेटा चाहिए तो फिर यहाँ पे रोल नंबर पे क्लिक कर दीजिए, ये आ गया। फिर अगर सोहन वाला डेटा चाहिए तो फिर नीचे आकर के क्लिक करिए और यहाँ पर सोहन वाले डेटा पे क्लिक कर दीजिए तो ये आ गया। फिर अगर मान लीजिए सुमित वाला डेटा चाहिए तो फिर यहाँ पर जाइए, क्लिक कीजिए, ये डेटा आ गया। तो ये बहुत ही बेहतरीन है। अब मान लीजिए कि ये डेटा आप नहीं चाहिए, ठीक है, मान लीजिए कि ये डेटा आपको नहीं चाहिए, कोई और डेटा चाहिए, तो आपको जो भी डेटा चाहिए उस पर जाइए और इस तरीके से इसे सेलेक्ट करिए और सेलेक्ट करके कॉपी कर लीजिए। यहां से फिर आपको कॉपी करना है तो कॉपी जैसे ही करेंगे तो ये देखिए ऊपर आ गया है सचिन वाला डेटा, ठीक है। तो अब यहां पर खाली आपको पेस्ट करते चले जाना है, ये पेस्ट हो गया। अब इतने सारे डेटाज का हम बार बार अब कॉपी करने की जरूरत नहीं है, एक बार हमने कॉपी कर लिया काम हमारा हो जाएगा। जिसकी भी जरूरत होगी यहां पर हम क्लिक कर देंगे, वो ऑटोमेटिक पेस्ट हो जाएगा। समझ रहे हैं बात को? ये बहुत आसान है। अगर आप इस मेथड को यूज करते हैं तो हो सकता है कि आपको कुछ कन्वीनियंट हो जाए, कुछ आपकी हेल्प हो जाए। तो उम्मीद करता हूं बात समझ में आई होगी, ठीक है। शाम को एक्सेल की क्लास चलेगी पांच बजे से, तो पांच बजे से जुड़ना मत भूलिएगा। और इसके अलावा आठ बजे से टैली की क्लास चलती है, तो टैली की क्लास को भी जरूर ज्वाइन कीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video.